गूद मॉनिंग जी नमस्कार प्रणांस विकार करें दीपक बात कर रहा हूं 92.7 बिकेफिन से और आज हम यहां बात करने वाले हिंदी सिनमा की महानतम अभिनेत्रियों में से एक नर्गिस जिकी जिनके तारुप और तारीफ में सुर्गिय नौशाद साहब ने कुछ यूँ जिसका नाम नर्गिस था वो एक नेकी और भलाई का नहुना थी वो सही मानों में एक बहुत बड़ी इंसान भी थी फिल्म की कलाकार एक अलब चीज है उसमें उन्होंने एक अपना मकाम जो पैदा किया उससे हर शख्ष वाकिफ है उन्होंने एक नया रास्ता एक नई दिल लोगों को दिखाई बहुत खूब फातिमा रशीद उर्फ नर्गिस का जन्म एक जून 1929 को कलकत्ता के एक ऐसे घर में हुआ जहां शुरू से ही फिल्मी माहौल था उनकी माँ जद्दन बाई एक मशूर गाईका जो थी जाहिर सी बात है कि कला नर्गिस को विरासत मे पर बावजूद इसके बचपन में नर्गिस की अभिने में कोई दिल्चस्पी नहीं थी वो तो डॉक्टर बना चाहती थी जबकि उनकी माँ चाहती थी कि वो अभिनेतरी बने और इसलिए एक दिन बेटी नर्गिस को स्क्रीन टेस्ट के लिए निर्माता निर्देशक अनमने ढंक से डायलोग्स बोले ताकि महभूब खान उन्हें फेल कर दें पर ऐसा हुआ नहीं महभूब खान ने फिल्म तकदीर में लीड रोल के लिए नर्गिस को चुन लिया और इस तरह शुरू हो गया नर्गिस का फिल्मी सफर लेकिन क्या हुआ कि उन्हें जाना